अब हम अपना फॉर्स्ट चैप्टर जो हमारा है सेट या समुच्चे वह शुरू करने जा रहे तो उसमें हमारे जो जो टॉपिक्स हमको पढ़ने हैं अब को वीडियो किस तरह से मिलेंगे पहला वीडियो जो मिलेगा वो आपको इनट्रो का उस चैप्टर के और जीतनी यहूद वी ध्यूरी लग जाएंगे तो यहां पर आप स्क्रीन सॉट ले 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 लिजे पहले और उसके बाद अब हम पूरा वन बाइवन एक टॉपिक देखते हैं क्या है तो पहले हम देख लेते हैं कि टॉपिक्स हमको पढ़ने कौन-कौन से तो पहला हमारा इंट्रोडेक्शन हो जाएगा क्या है तो यह पूरी की पूरी तो सबसे पहले तो हमको सेट क्लियर होना चाहिए कि समुच्चे होता क्या है ठीक है तो समुच्चे क्या होता है यह एक संग्रह होता है वर्स्तूओं का और सू परिभासित होता है ना मतलब चीजों को बिल्कुल clearly बता दिया जाता है कि इस तरह की चीजें इस एक particular group में हैं तो इसको हम क्या बोलते हैं समुच्चे बोलते हैं ठीक है तो समुच्चे उसके बाद हम पढ़ेंगे समुच्चे और इसका निरूपन फिर समुच्चे क्या होता है यह देखा हमने समुच्चे को रिप्रिजेंट कैसे किया जाता है यह देखेंगे फिर उसके बाद रिक्त समुच्चे है ना समुच्चे आगे कई तरह क्या होते हैं तो उसमें रिक्त समुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् मआ गात वेनहूर एक समुच्चयों पर संक्रियां समुच्चया का पूरक दुसमुच्चयों का यूनीन और इंंटर्सेक्शन होगे यू इतनी चीजे पढ़ने इतनी सबढ़ने ने-स मिलें कि इन ही के उपर पूरे कं पूरे तो अब आता है हमारा सबसे elements समुच्चे क्या होते हैं तो यही कि वेल डिफाइंट कलेक्शन ठीक है मतलब वस्तूओं का सूप परिभाद से संग्रह जो होता है उसको हम बोलते हैं समुच्चे ठीक है एक्जामपल अगर हम ले तो कहीं पर धेर सारी चीज़ें उनमें से हम कुछ चीज़ें चुन ले रह है तो यह क्या होगा एक सेट हो जाएगा बेल डिफाइन उसमें और समुच्चे की खास बात ही होती कि इसमें और समुच्चे में जो भी धेर सारे जोसकी हिस्से होते उनको हम अवियों गोलते हैं समुच्चे के ठीक है तो समुच्च्चे और इसका निरूपड कैसी कि जा सब्सक्राइब करते हैं और निरूपड कैसे होता समुच्छे का यह जो मजला प्रेकट होता है उसके अंदर हम उसके अभ्यमों को लिख देते हैं तो यह सब्सक्राइब करते हैं तो यह एक समुच्छे हो गया बिल्कुल क्लियर है कि हाँ एक से लेकर के दस तक की संख्याइब ही है और निरूपड कैसे होता है इन सब को क्या बोलेंगे इन सब को बोलेंगे अभ्यों या एलेमेंट्स बोलेंगे मलें है यह समुच्चेंगे और एक अव्यों को एक ही बार लिखा जाता है किसी भी समुच्चिया में तो एक से रिप्रेजेंट किया और एक से लेकर के 10 तक वैसे जब भी हम एन सेट की बात करते हैं एन की तो एन में पूरे के पूरी जितनी भी प्राकिर्टिक संख्या होती इस सारी आ जाती है लेकिन यहां पर बस हमने एक्जामपल ही लिया है ठीक है ऐसा मतलब एक से लेकर के 10 लेकिन जब भी एन की बात करेगा तो वह क्या होगा पूरा का पूरा एन उसमें पूरी पूरी प्राकिर्टिक संख्याय रहेंगी उसके बाद आता है तो इसके निरूपन हो गया कैसे लिखते हैं किसी समुच्चे को मजली ब्रेकट के अंदर लिखते हैं हमेशा और हर एक अवयों के बाद हम कामा लगाते चले जाते हैं तो यह होता है रिप्रेजेंटेशन है निरूपन होता है समुच्चे का फिर उसके बाद आता है रिक्त समुच्चे रिक्त समुच्चे क्या होता है तो समुच्चे हमने देख लिया कि अवयों को हम संग्रा करके रख लेते ह इसको बोलते हैं समुच्चे, रिक्त समुच्चे वह समुच्चे होता है जिसमें कोई भी अवयों नहीं होता है, तो इस तरह का अगर कोई भी समुच्चे है, मान लेते हैं कि a बराबर या एन बराबर ही हो हो सकता है इसमें क्या है कोई भी समुच्चे नहीं है कोई भी अव्यों नहीं है समुच्चे नहीं तो इसमें कोई भी अव्यों नहीं है लेकिन अगर गलती चन्न एक डॉट भी रख दिया तो यह एक अव्यों हो जाता है तो इसलिए रिक्ट समुच्चे को हम ब्रेकट से न पाइ कि अगर हम बना देते हैं तो वो क्या हो जाता है रिक्ट समुच्य हो जाता है वस्टूर का एक संग्रा होता है अब एक ऐसा समुच्य जिसमें कोई अव्याव है ही नहीं उसको क्या बोलेंगे जैसे एक सां कि 3 से तो कटने वाली व कर बहुता है। है टीन से कटने वाली है अब सब्सक्राइब पर 6 यह हैं तो फिर 3 से कटने वाली और 3 से बड़ी 3 सिन कटे बी और 3 तो एसी कोई संध्या नहीं मिलेगी हमको है ना अबहाज है तो फिर किसी और से कटने वाली नहीं है अपने और एक क्यलामा और तीन से बड़ी भी तीन तो मान लीजिए मिल जाएगा लेकिन तो यह क्या हो जागा यह मेर्थ हांगे अगर की संख्या को घन सकते हैं तो वो हो जाएगा अन्हाँ wprowad मतलब को का समुख्यक बस बोले तो पतने होते हैं चना परीमित सब्सक्राइब अधने से हो जाएगा तो । यह होता है परिमित मतलब निश्चित होगा अव्यों की संख्या तो परिमित होगा और अनिश्चित होगा तो अपरिमित होगा फिर उसके पाद आता है समान समुच्य है ठीक है इक्वल सेट यह क्या होते हैं तो जब हमारे पास एक सेट ए है और दूसरा सेट भी है अगर इसमें अव्यों की संख्या इसके बराबर है तो इसको बोलते हैं समान सेट ठीक है समान समुच्चे बोलते हैं मतलब एक सेट एग्जामपल हम लेए एक्वल टू कुछ भी है चार साथ नौ आठ और दूसरा सेट भी है फूझी भी हो सकता है मानले चार साथ नौ और आठ यहीं ले ले रहते हैं तो यहां पे अव्यों की संख्या सेम और 11 भी सेम है तो यह होते हैं समान समुच्चे From Sumved समच्चा में दूसरे की बरावर, ठटे के एवन एटू या जो भी ही हम मान सकते हैं तो कि यह समान समुच्चे फिर उसके बाद कूप समुच्चे अच्छा यह पर पर एक चीज़ छूट गया है समुच्चे की लिखने की जो विदियां होती यह दो विदियों होती है तो हमने समान समुच्चे देख लिए ठीक है महाँ पर इक्वल होते हैं नंबर अफ एलेमेंट्स है ना दोनों में सेम होते हैं फिर उसके बाद एक आएगा समान यह समुच्चे भी देख लिया कोई भी इलेमेंट ही नहीं होता है इसमें तो यह क्या हो जाता है रिक्त समुच्चे समुच्चे लिखने की विधियां तो दो विधियां होती है समुच्चे लिखने की एक होता है समुच्चे निर्माड विधी और एक होता है रोस्टर विधी ठीक है तो रोस्टर विधी और समुच्चे निर्माड विधी क्या होती है देखते हैं तो पहले आता है रोस्टर विधी और फिर उसके बाद आता है समुच्चे निर्माड विधी रोस्टर विधी में समुच्चे जो भी निर्माड विधी में हम सिंबल का यूज़ करता है हम एक्स लिएंगे और एक्स आपने लोगों ने लिख रखाओ इसको उप समुच्च घात समुच्च और सारवत्त्रिक समुच्च फिर उसके बाद वेंड डाइग्राम हम देखेंगे तो इसके बाद भी यह आएगा ठीक है तो रोस्टर विधी क्या होती है रोस्टर विधी में जो भी दिया रहेगा हम क्या है रहेगे हम प्राकिर्टिक संक्षा या समसंख्यां का समुच्च है यह कोई शेठ है और जो की है शमसंख्यां का समुच्च है तो उसको किस तरह लिखेंगी बदाबर क्या लिखेंगे लोश्टर विधी में आप तो दो, 4, 6, 8, 8 और करके आप जाता चला जाएगा तो यह क्यों हो जाजगा यह रॉस्टर मेथड लिव घया लिखने का रॉस्टर विधी ओ गई सम्चे लिखने के समुच्यनिर्मार विधी कैसे होती है तो समुच्यनिर्मार विधी होती है इस तरह से dio कोई नंबर lerati कैसा औलद Или कईसा एक्स है ना मदलब रहा है वह सब 떡डा नशन आ घाट के सेइन से के स्था सय 210 प्राकृतिक संख्याअ। क्यों वेल्कूल एक लेकर करके एक, दो, तीन, चार और जाती ही चली जाहेंगी एन क्या है और कवा प्राकृतिक संख्या traitor और एन क्या है उसी का अभियों है ठीक है जैसे अभी हमने यहां पर देखा था कि ए बराबर अगर पोई समुच्छे लिखा एक दो तीन चार है न इस तरह से तो इसको क्या लिखेंगे तीन जो है वह अभियों है एका तो इसको इस तरह से लिखा जाता है ना ही जी साइन यह तो पूरा हो सकता है तो एकसी होता है यह होता है समुच्य निर्माढ विधी इस तरह से लिखा जाता है मतला हम सिंबल का यूज करते हैं और यह जो होता है यह समुच्य लिखने होती है पिर उसके बाद आएगा अच्राइद को पता होने चाहिए याद होने चाहिए वहdır है याध आया कि प्राकिरतिक संखियाओं से तो वो क्या हैं। सबसे पहले प्राकिरतिक संखियाओं का समुच्च HAHA यह तो याद ही होने चाहिए प्राकृतिक संख्याओं का समुच्छे को हम रेप्रिजन करते हैं N से और N में आते क्या 1,2,3,4 है ना डॉन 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 आता चला जाएगा खी तकी वैसे बुक में दिखाया रहता है इस तरह से तो इसका मतलब यह क्या है यह प्राकृत संख्याओं है पूरी और अगर कहीं पर आपको N दिख रहा है capital N इसका मतलब वहां पर मतलब दिया रहेगा चाहिए नहीं किया सकते हैं तो वह पता चले जाएगा आपको कि अगर कहीं इस तरह से दिया है N belongs to capital N ठीक है इसका मतलब जो N है वह इसी में से कोई एक है और यह स सकते हैं तो पता नहीं कहां तक सकते हैं तो जहां तक गिन सकते हैं वह होता है प्राकृतिक संख्या तो N इसी में से कोई एक है अब यह है उसका capital N का तो N belongs to N हम लिख देंगे तो यह होता है प्राकृतिक संख्याओं का समुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् और नेच्रल लंब इसमें क्या जाएंगे जीरो एक दो थीन चार और गाता है यह जाता है को से पंद कह दो होता है एंड का मतलब हुता है नेच्रल नबर संख्यां का समुच्च इस तरह से विलेगा जीरो भी रहेगा नेच्रल यह नम्बर बोट होता है कि इसमें जीरो नहीं होता और इसमें फोटा है तो यह तरह प्लस फ्लस 3 प्लस 4 आता चला जाता है तो यह सारे के सारे पूरांग है ठीक है संख्या रेका इस तरह से होगी ऐसे और यहां पर होगा 0-1-2-3-4-1-2-3-4 इस तरह से चला जाता है तो यह सारे जितने भी दिख रहे हैं वह सब्सक्topと पूरांग हैं किया यूज करते और जेड़ करते हैं इसके लिए क्या दिख जाएगा 5-0-1-2-3 और फिर आगे जाता रहेगा तो अब इसमें सारे पूरे के पूरे जितने हैं वो सभी पूडांग है तो अगर कहीं आपको इस तरह का देखने को मिलता है कि इसा मिलेंगे आगे मिलेंगे हैसे जो एन है वो इसी में से कोई संक्या है वह अचा फिर इसमें और इसमें क्या अंतर रहें जाएगा एग गला subscribe टू डबलू लिखा है और एन बिलांग्स टू जेड़ लिखा है तो फिर इन में डिफरेंस क्या है एन बिलांग्स टू एन होने का मतलब है कि जो एन है वो आ रहा है इस समुच्चे में से मतलब माइनस या जीरो नहीं हो सकता है सारी धनात्मक्स है ने जिरल नंबर है एन बिलांग्स टू डबलू होने का मतलब है कि जितना था उतना तो हो सकता है लेकि जीरो भी हो सकता है डबलू से बिलांग्स करने का मतलब यही है और एन बिलांग्स टू जेड इसका मतलब है क कि वह माइनस भी हो सकता है जीरो हो सकता है माइनस हो सकता है प्लस भी हो सकता है कोई भी संग्या हो सकती है कि यहां पर पास कोई लिमिट नहीं है तो इस तरह कि जो भी सिंबल्स होते हैं उनका यही मतलब होता है और इनका यूज कहां पर होता है समुच्य निर्माण विधी म है वह इसका यूज करके लिखी जातीए और मैंने बिलैंट्ल प्लब से सब्सक्राइब अगर संब्सक्राइब होगों 10 इन निर्मार तो यहां पर हमने समुच्चे है, हम इसका निरूपर देख लिया, है ना लिखने का तरीका देख लिया, निरूपर तो मजलिब रेकट में elements को लिख देते हैं, तो यह लिख दिया जाता है, उसके बाद आता है, उप समुच्चे, तो उप समुच्चे क्या होता है, यह ज़र समुच्चे है 1 2 3 4 5 6 7 दो जादव नहीं लेते आसान रहेगा तोड़ा अब यह हमारे पास समुच्चे है हमको एक और समुच्चे बनाना है जिसमें कि जो अव्यों आए वो इसी में से आते हूं यह जो भी अव्यों होगा वह कहां कहों 1 तो हम क्या बना सकते ने दो अरम 4 ऑद्धि ले सकते कोई रिश्टृक्शन नहीं तो इसको क्या बोला जाएगा इसको बोला जाएगा ऐक और समुच्चे यह मालेती हैं विए क्यों मतलब एक तरह से यह पीता तो यह उपसमुच्य होता है थीक है तो क्या बोलेंगे बी जो है ना बी जो है वह उपसमुच्य है किसका एक ठीक है पुप समुच्चे को इस तरह से दिखाते हैं मतलब इसमें और इसमें बस यही तर्व ठोड़ा सा डिफरेंस है जब अवयो दिखाना होता है हमको तो यह वाला सिमबल लगाते हैं बिलॉंग्स्टू का और जब उसमुच्चे दिखाना होता है तब यह सी के जैसा बना सी के अब यह दिखाना होगा तब इसा बनाएंगे अगर क्लियर दिख रहा हो तो है न अदलोब अईसा दिखता है तो जब समुझ अब यह 3 जो है वो अवे वह एका तो इस तरह यह सिंबल लगाएंगे और बी यह सेट की बात हो रही है तो यह जो बी है यह एका उपसमुच्च ह थेंगे तो इस सिंबल से दिखाते हैं एक चीज इसको हम बोलते हैं निए पर शेट बोलते हैं इसके outta बाद आएगा उप समुच्चे की बात करेंगे है ना तो हर एक जो समुच्चे अब हमको उप समुच्चे के definition हमने क्या देखा कि कोई एक सेट होगा उसमें से ही अव्यों हम लेके बनाएंगे जो भी उप समुच्चे बन्ता है वो किसी एक समुच्चे मैंसे जो अवयों लेकर बनाए जाते हैं उसी को मोलते हैं उफ समुच्चे तो हम क्या कर रहे हैं सारे इले ले रहे हैं अभैशना एक हमने सारा का सारा आवियो ले लिया एक दू कि अव्यों को इसी में से लेने तो फिर सारा ले लो यह कहें छोड़ो गया है तो अब यह क्या आगया यह तो खुद ए आ गया है ना तो जब खुद ए आ गया इसका मतलब कोई भी सेट कोई भी सेट या समुच्चे अपने आपका उप समुच्चे होता है है ना कोई भी समुच्चे का डिफिनेशन हमने क्या देखा उप समुच्चे तब बनेगा जब हमारे पास कोई एक सेट है है ना पर एक्जमपल यह सेट एक दो तीन चार पांच यह साथ इसी में से हमको अ ले सकते हैं एक दो तीन चार ले सकते हैं एक दो तीन चार पांचे साथों ले सकते हैं तो आपने साथों ले लिया है ना तो जब साथों ले लिया तो क्या बन गया है यह ही बन गया तो उपसमुच्चे तो है लेकिन इसको उचीत नहीं बोलते हैं ठीक है मतलब हर एक समुच हें देस्ती हैं हुब दोगो होता है लेकिन उसको उचित नहीं बहुते होता है अब की समुच्य होगा कि है यह होता है उपसमुच्च तो किसी समुच्च जो कोई समुच्च होता है और को अलगा है वे तो अब हद Вас समुच्च्च की संख्या है ना क्या होता है तो कोई एक समुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् पास एक कोई उपसमुच्च्चै है एक कुल टू एक समुच्च्चै है 123 छोटा साही लेते हैं ताकि आसानी पड़े तो अब हमको उपसमुच्च्चै बनाने अच्छी बात बनाने या तो बनाईए यह संऊच्छा है तो आया कहां से निकल के आया है तो तो एका उप समुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् धो ये यह बी एक हैना मतलब एक हमनेने लिया एक समुच्चह बन गया यह इसे हमें से अब यह समुच्चह नकलगा कि ऑब यहूट के लिखा जाएगा उचाए एक ही लिखा जाएग टो वह होता है सब्अज़ तो इसी में से अब यह आया है और क्या हो सकता है हमने तीन दिए लिया दोग चोड़िए तो यह क्या कि इसका उपसमुच्चे न हो अगर दर्दना कर रहा हो तो क्या हो सकता है वन्टू भी ले सकते हैं यह टूर समच्चे होगा होगा है नहीं सदंग में रहा है बताने में ठकान लग रही है उसका ध्यान रखो कि ए में से लेने हैं कि ए में से अव्यों को लेकर हमको समुच्छे बनाना है तो भई ये एठु लो रख दो चुप मार के है ना दूसरा वाले लेलो कि दो अगे लिए मज़ना ब्रेकर से बंद किये समुच्चे बना इसी को दो बोलते हैं उस्फ समुच्चे गारे ये भीजे में ना जा रहा हो तो कमेंट कर देना देख लेंगे फिर से बताएंगे ना नेक्ट वीडियो में अब सामने तो हो नहीं तो कईसे बता सकते है तो अब चलो हमारा मन नहीं कर रहा हमारा मन कर रहा हम दुई तीन लेंगे तो लो भी यह दुई यह तीन लो अच्छा यह भी उपसमुच्चे है अच्छा यह भी है चलिए ठीक है 123 क्या यह भी यह करता भी पहले बता है कि खुद आ उपसमुच्च्च होता है ना तो होता है तो कुछ हंदार है कि किद बनेए एख एक केले था व भी था तीन था वी था ऐक दो यह भी है एक दो तीन यह भी है एक दो तीन यह भी है कितने उपसमुच्चे बनेंगे तो देखो कितने उपसमुच्चे बनेंगे अब्समुच्चे थोड़ा सा पले पड़ाऊगा किया होता है एक कोई सेट है हमारे पास उसी में से अभजले लेकर जो बनाये जाएग वही क्या होगा ओफसमुच्चे होगा है ना तो इसी में से legislature हम नहीं ले लिए एक अब बन गया है कि दो कि कि तीन ये उस समुच्चे और एक कॉमा दो पिर दो कामा तीन पिर एक कामा तीन भी बन सकता है और एक दो तीन और क्या फाई हो बै करता है ये भी याद रखो है ना तो एक समुच्चे ए जिसमें तीन अवया है कौन कौन है एक दो और तीन ठीक है ए बी सी भी हो सकता है कोई प्रॉब्लम नहीं है ए बी सी होगा तो ये ए हो जाएगा ये बी हो जाएगा ये सी हो जाएगा ये ए भी हो जाएगा ये बी सी हो जाएगा यह साथ आठ उपसमुच्य बने बहुत च्छी बात आठ बन गया ना नमबर एलेमेंट्स थे कितने तीन थे तो अगर तो दो की पावर तीन कर दिया जाएगा तो आठ तो आज आएगा बहुत अच्छी बात है आठ आ जा रहा है तो किसी भी समुच्य संख्याय के उप्समुच्छे की संख्या क्या होती है टू की पावर थोधे लेख लो इस तो उप समुच्चे तो आया होगा समझ में अगला हम देख लेते उप समुच्चे की संख्या उदर का जो लिखा उसका काम है चलो हो सकता भी पड़े उप समुच्चे की संख्या और अगे संख्या तो कि आउप समुच्चों की संख्या क्या होती तो की पावर एलनो शालियों कितनी हम क्या है एन है number of elements in that set मतलब उस समुच्चे में अव्यों की संख्या है ना उस समुच्चे में अव्यों की संख्या जिसके उस समुच्चे की संख्या निकाल रहे उसके यार बात कर रहे हैं हम इसकी है ना समुच्च्चे संख्या हमको निकालनी है तो किसे की संख्या होगा तू की संख्या होनगा उसकी पावर फॉर उस समुच्च्चे को इसके बात करें इसके 16 बनेंगे तो कौन बनेगा 5 वन बनेगा 2 3 4 ठीक है अलाग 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 मजले इसके बनाते चलें 16 बनेंगे इसके तो इसलिए ज़दा हो जाते हैं फिर उसके बाद तहीं आ जाता है ँस्यूंद की से खिए रखते ही कितने होता है टूइभ और समुच्चे करिक संघा इसके बाद के बाद में पिक क्या सिनल्ट तॉम से तॉपिक था था विष्ट अच्छी और घात समुच्चे है होता है मिटा दिए नहीं उसी में हो जाता है गात समुच्चे क्या होता है देखो क्या होता है गात समुच्चे तो किसी भी समुच्य के उपसमुच्य ठेव सारे बनते हैं ए हमने लिया कितना वही पुराना वाला उधार एक दो तीन उपसमुच्य बनेंगे कौण कौन से अब उप समुच्चे तो पता होगा ना नहीं पता है अभी बताएं फिर से सुनों क्या होता है कि ए कोई सेट है है अगर पीछे छोट गया तो फिर से देखो ए कोई सेट है समुच्चे है उसके अव्यों लेके जो समुच्चे बनेगा उसको बोलते है उप समुच्चे उसको बोलते है ए वह सेट है इसके अव्यों लेके जो समुच्चे बनेगा उसको बोलेगे उपसमुच्चे तो क्या बनेगा एक ले लिया हमने समुच्चे बना दिया उपसमुच्चे हुआ इसका एका दो ले लिया उपसमुच्चे हो गया तीन और एक कामा दो और एक कामा तीन फिर दो कॉमा तीन और एक दो तीन यह सबी क्या है उपसम उच्चे हैं एक टोर होता है कौन सा अभी पता है फाई फाई भी तो होता है तो नंबर ओफ कितने हो गए एक दो तीन चार पांच छेश फाथ आठ तीन है तो दोगी घरत तीन करोगे थो की पावर इन होटा नंबर ओफ फाल सबसेट है ना तो डो की घरत पांच छेस फाथ आठ त्यू थो दिकरा कैने दिकरा एक गदर्ट तो चार पांच भी अध्यू है ने यह आधर हमारे पास समसे स्वाइब को लेकर जो समुच्य बना जाग उसको बोलेंगे पावर सिर्ड तो ये थो येख समुच्य बना बड़ा वाला ब्रेकट लगा दो बड़ा वाला इसको बोलेंगे क्या बोलेंगे घात समुच्चे बोलेंगे ठीक है किसका इस एका रिप्रेजेंट कैसे करेंगे पी एसे रिप्रेजेंट करेंगे है ना घात समुच्चे चीजे चीजे ख्लेर होंगी पहले तो उप्र समुच्चे क्लेर होंगा चाहिए तभी होगा उप्र समुच्चे दो बार बता चुके हैं नहीं समय में फिर से देखो तीन बार बताने कोई मतलग थोड़ी है तो घात समुच्चे उप्र समुच्चे का जो समुच्चे होता है क्या लिखोगे लिखने के लि उप समुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च हाट नें देखा है तो कि कि इंपारी सेटप या फिर रिक्त समुच्छे ठीक है है रिक्त समुच्छे क्या होते हैं कि पनें लेग Its My时候 कि पहले हमने समुच्छे पढ़ आता समुच्छे क्या होता है क्यों एक संगळ्रा कि संभता है वस्तू होका तो मतलब एक group होगा एक समों होगा सुभय वस्तित वस्तू वस्तुमों का तो अब हमको रिक्त समुच्च पढ़ना तो यह एक ऐसा समुच्च होता है जिसमें कोई भी अव्योर नहीं होता है उसको हम बोलते हैं रिक्त समुच्च ठीक है इसके बाद आता है सारवत्त्रिक समुच्च तो सारवत्त्रिक समुच्च में क्या होता है यून इससे हैं को कुई भी सभारे उसको कि तरह लिखा जाएगा कर ली प्रेकट के अंदर कुछ वी ने लिखा लेकिन अगर इस-फिशन हो सकता है कि हमने जो यहां पर लिखाथ休息 मतब्द यह जहां Sud नहीं पाया है यह कहीं भी लिखा तो इसके लिए एक अलग नोटेसन इसका बनाया गया कोई तुन ऐसके लिए हम क्या करते हैं इसके लिए हम लिख देते हैं फाई ठीक है कि फाई क्या है अपने आप में एक सेट है जिसमें कोई कभी भी element नहीं है मतलब कोई भी अव्योन नहीं है इस फाई में फाई को कभी भी bracket के अंदर नहीं लिखा जाता है तो इसलिए फाई क्या है एक रिक्त समुझ्च है जिसमें कोई भी अव्योन नहीं है अब यहां पर लिख दिया तो ब्रेकेट लगाने का इन सबको कोई से दिखाते हैं उसके बाद आता है इस को उल्टा कोई एक भी नहीं सारवत्रिक समूच्चे में सारे के सारे हो रहेंगे मतलब एक कि ऐसा समुच्च्च होगा हमारे पास कि इसके जितने ही हमारे पास अवैले बल सेट एउस टाइम पर हो सारे ऑवयोगे उसको बोलेंगे HIM में यह करें तो यह बराबर हमारे पास है 123 और 20 93 ंडिया गया D बराबर दे दिया गया है आठ 9 या 8 9 ही हम आल लेते हैं और D बराबर दे दिया गया है 10 इस तरह से पास 4 समुच्छे है तो हम एक कोई ऐसा समुच्चे लिखते हैं यू यू लिखते हैं और यू को हम क्या ले लेते एक दो तीन चाफ पांच छे साथ आठ नौ और सभी का सारवत्रिक समच्च उनिवर्शल जाता है की इसमें सारे के सारे अव्यों होग है हमें तो इसलिए इसको क्या बोलता है इसको जो हम यह दिखाते तो किस तरह से दिखाते हैं से एक अंक q कि आयस से दिखाते हैं और यू से रेप्रेजेट करते हैं यूनिवर्सल से तो यह होगा यह होगा शैप्वैंट कि oxya reindeer City कोई भी बहुत नहीं होता और सार्वात्री समुचै में सारे करको rice कै loro देसे नुसरा अभी प्मूरवंचरring देखाता है समुच्चे का पूरक है ना पूरक क्या होता है तो जो किसी समुच्चे को पूरा कर देता हो है ना कम्प्लिमेंट ओफ सेट तो पूरक समुच्चे क्या होते हैं सारात्रिक हमने देखा अभी इसके पाद वेन डिग्राम हम देखेंगे तो थोड़ा बढ़िया से समझ में आ रहा तो पूरक समुच्चे क्या होते हैं वह समुच्चे होगा जो किसी एक समुच्चे के बाद एक ऐसा समुच्चे जो उस सेट के साथ अगर उसका यूनियन लिया जाए तो वह पूरा का पूरे यूनिवर्सल सेट मिल जाए कहने का मतलब क्या है कहने का मतलब यह है कि हमारे पास एक समुच्चे है और उसका जो यूनिवर्सल सेट है वह ही यू जो सारवस्त्री समुच्चे है तो अब ऐसा कौन सा स समुच्चे होगा जो ए और उस समुच्चे का अगर यूनियन लिया जाए मतलब एक साथ लिख दिया जाए तो यू मिल जाए तो चार पांच छे साथ आठ नौ और दस यहां चार से लेकर के दस तक जिस समुच्चे में सारे अभियों आएंगे और एक दो और तीन इन सब का पूरक समुच्चे है तो उसको हम दिखाएंगे इसका मतलब यू के वो सारे अभियों सारवत्रिक समुच्चे के वो सारे अभियों जो ए में नहीं है वो कहां आएंगे इस में आएंगे मतलब एक आही बस छोड़ना है एक आगर हमको पूरत चाहिए तो यू के सारे अभियों उसको छोड़के और वो एडस में आएंगे तो अब हम एकजामपल देखते ए में हमारा क्या क्या रहा है एक दो तीन आ रहा है और यू में आ रहा है एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस तो वो सारे अब जो ए में नहीं आए हैं वो कहा आएंगे मतलब एक के पूरक समुच्चे में आएंगे क्यों क्यों कि जब इसको और इसको एडेस को मिला दिया जाएगा तो यू मिल जाएगा सारवत्रिक समुच्चे यही होता है कि कोई एक समुच्चे है और उसका पूरक समुच्चे दोनों का यूनियन लिया जाएगा तो चाहिए अब वेंड डाग्राम से वार हम जड़ा अपना देख लेते क्या होता अब अगर हमको बी का चाहिए बी का समुच्चे बीड़ेस अ तो B में क्या है, 4, 5, 6 और 7 तो B ड़ायेंगे. B ड़ायेंगे, जो भी B में है उसको छोड़ के, तो क्या एक, दो, 3, अब 4 तो है B में, तो 4 छोड़ दिया जाएगा, 5, 6, 7 छोड़ दिया जाएगा, बाकी और क्या बचेगा, आठ नो और दस बचेगा ये सारे अवयो जो आए वो B' में आए अब अगर इस B' का और B का यूनियन लिया जाएगा तो ये U आजाएगा उसी तरह से हमको C का पूरक समुझे चाहिए complement of C मतलब C' तो C' क्या होगा जो C में उसको छोड़के U के सारे अवयो तो C में कौन-कौन है आठ और 9 है तो 8 और 9 को छोड़ दिया जाएगा बाकी सारे अवयो को लिख दिया जाएगा और वो किस में आजाएगा C' में आजाएगा तो हमारे पास C' में क्या हैगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 साथ फिर आठ और 9 तो C में आएगा तो 8 और 9 नहीं रहेगा और फिर उसके बाद 10 तो इतने यह सारे अवयो C' में आ गए D' कि अगर हम बात करेंगे तो D' में कौन-कौन से अवयो आएगे अगर आप यहां तक ध्यान से देखेंगे तो D' बता सकते कौन-कौन से अवयो आएगे तो एक बार पहले खुद से लिखे फिर उसके बाद मैं बता रहा हूं कौन-कौन से आते हैं वीडियो पॉस कीजिए और खुद से लिखें D' क्या होता है उसके बाद आंसर मिलाए कि क्या आपका सही है तो D' क्या होता है देखें D' में आएंगे 1,2,3,4,5,6,7,8,9 और बस 9 तक ही क्योंकि D' में तो 10 है तो 10 को ही बस छोड़ दिया जाएगा ठीक है तो यह सारे हमारे क्या हो गए यह पूरक समुच्चे हो गए तो पूरक समुच्चे जाने के लिए सबसे पहले हमको सारवात्त्रिक समुच्चे पता होना चाहिए ना यूनिवर्सल सेट पता होना चाहिए है अब इसके बात करेंक अधा वह क्योंता हुटा है अधि जरो ANYग्राण क्या होता है और हम उसको फीगर के तॉम इसको दिखाते हैं तो उसको पोढ़ें किस तरह से हुता है और कौन किसे ऑपरित हैं के ऊपर हुआ है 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 आज यहाँ है हुआ है कि भी अरेख ठीक है तो विन आरेख अगर आपको इसको वेनर वेनरे गोला बना बना दिए जाएगा और इसके अंदर एक दो तो वे नरेक में इस तरह से किया जाता है किसी भी फिर एक दूसरा समुच्य हमारे पास यूक्ति बडाबर है चार और पांच तो इसको गोला बनाएंगे और इसके अंदर चार पांच लिए भी हो गया थे तरह से रिपजेंट किया जाता है लेकिन यहां पर अभी जब कि उपरेशन के तो कि कि जो संग्रियां होती है सबस्क्ते होता इन्टर्सी न रहे गा यू यहां पर हम यहां पर दिखा देते एक दो तीन और बी में जो आएगा हो चार और पांच आ जाएगा यहां पर इस तरह से रिप्रिजेंट कर दिया जाएगा और अभी तो अभी कोई भी सिंबल नहीं लगाएंगे हम कि ना तो हमको इंटर्सेक्शन निकालना ना ही यूनियन निकालना है तो यूनियन के अंदर पूरा कितना हो जाएगा एक दो तीन चार पांच सारे अवियो आ जाएंगे यू में इस तरह से अब जो भी ऑप्रेशन समको करनी है है ना समुच्चेयों के ऊपर तो वो क्या हो स यूनियन का मतलब और होता है यह चीज मिलेगा ठीक है यूनियन यह चीज याद रखना है कर चाहे हम बोलेंगे सम्मिलन कहीं आगर क्वेस्चन में आ जा रहा है और इस तरह से रेप्रेजेंट करेंगे यू से।- और इंटर्सेक्शनБा मतलब होता है अत्वा, या पिर या आएगा, या लिख्ट की आरहा है, तो इसका मतलब होता है इंटर्सेक्शनों, और इसका मतलब होता है उभैनेस्ट, तो यूनियन और इंटर्सेक्शन अब हमको क्या ए ए यूनियन बी निकालना है इसका मतलब ए यूनियन बी यही एक्जामपल हम लेके चल रहे हैं तो ए यूनियन बी में कौन-कौन से अव्यों आएंगे इंटर्सेक्शन की बात करेंगे तो यहां पर हम देखेंगे तो ए इंटर्सेक्शन बी मतलब A और B में जो चीजे common है, तो A और B में ऐसा क्या है, जो common है, तो कुछ भी नहीं है, तो कुछ भी नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ कि ये एक रिक्त समुच्य है, और रिक्त समुच्य को कैसे दिखाए जाता है, फाई से दिखा जाता है, तो या इसमें कोई अवयो नही तो इस तरह से और यह लिखने को कोई मतलब नहीं है तो डारेक्ट हम क्या लगएंगे थाई लिख देंगे तो यह क्या गया एंटर्सेक्शन भी और जो की इसके लिए इस एक्जामपल के लिए थाउगा फाई होगा एक दूसरा एक्जाम्पल अगर हम लेते हैं ए बराबर हमारे पास कोई भी है वान टू या ए बी सी डी हम कुछ ले लेते हैं और बी इक्वल टू है अब यहां पर हमको निकालना ए यूनियन भी अच्छा सेट की एक बात और होती है कि इसमें यह सुरुवात में बताया गया है कि सेट में कोई भी कोई भी होता है वह दो बार नहीं लिखा जाता है एक बार लिखती है कि उसका काम खतम ठीक है मतलब क्योंकि यह क्या एक वेल डिफाइन कलेक्शन एक सुपरिभासित संग्रा है तो इसलिए एक ही बात लिख दिया गया तो वह मान ले जाता कि हां और कहीं पे भी समुच्चे के अंदर वह अव्यों कहीं पे भी लिखा जा सकता है इसे कोई फर्क नहीं पड़त फिर में क्या आएगा यह आएगा भी सी दिए यह तो एक शारे आगये उसके बाद फिर यह लिखा जा चुका अब नहीं लिखा जाएंगा यह अब इस तरह नहीं होगा डी लिखा जा चुका है तो इस डी इसे कोई मतलब नहीं एक बार लिख दिया गाए तो बचा एफ और जी तो इसी के आगे क्या लिख दिया जाएगा एफ और जी लिख दिया जाएगा तो यहां पर एउनियन भी में क्या आगाए एबी सी डी इफ और जी दोनों मिला करके डी डी दी दो बार है उससे कोई मतलब नहीं एक ही बार लिखा जाएगा यह होता है यूनियन का मतलब किसी भी सेट लिखने का यह तरीका होता है कि कोई भी आवयो दो बार नहीं लिखा अब यहां पर निकलना निकालना उभायनेश्ट तो वह किस तरह से निकलेगा एगई सिंटर्सिंट नदी अब ए और बी में जो कॉमन है तो यहां पर क्या क्या कॉमन दिख रहा है एऔर भी में जो भी कॉमन दिख रहा है वीडियो पॉस्ट करके पहलो last नियुट फिर उसके बाद मिला है कि झा यहattend एं तो वहन impulse के एथे चीचा थे और और यहीं इंटर्सेक्शन हो गया अगर आंसर सही है तो बढ़ा ही हो समझ में आ रहा है और तो यह हमारा यूनियर और इंटर्सेक्शन का खेल ठीक है आगे क्वेस्टेंस पर हमको सारे यह सारी चीज़े मिलेंगी अब इसके बाद आता है अंतर ठीक है दो समुच्चेयों का अंतर है न वह किस तरह से मिलेगा तो यही एक्जाम्पल हम से इम लेके चलते हैं पर समुच्चेयों का अंतर है वह किस तरह से मिलेगा तो A-B मिलेगा नहींस भी हम यहां כई कर अान पर तो ए और ब में तो आगप लिखना है तो एसमें वह सारे अव्यो味 आएंगे कि जो एक तो अव्यों है लैकिन बीके नहीं होने चाहिए हो डो दिधर लेकिन बीकेň नहीं है तो वैसे कौन जारा बीको तो पूरा का-पूरा हटा दिया जाएगा तो और जो नहीं है उसकी तो बात ही अलग है तो यहाँ पे हम यह एक्जांपल लेके चल रहे हैं उसके लिए हम A-B निकाल रहे हैं तो D हैं तो D नहीं लिखना जया है जो अ में बच रहा है जो पहले लिखा है लिखा है A second A-B, तो A के ही अवयो आने है A-B में, अगर लिखा होता B-A, तो B के ही अवयो आते, और कुछ कम भी आते, तो वो कौन से होते, जो B वाले थे, वो निकल जाते, तो जैसे यहाँ पे A-B निकालना है हमको, तो इसमें कौन से अवयो आएंगे, तो पहली बात तो यह दिमाग मे हटा दिया जाएगा, पूरा को पूरा, तो B में, देखो, B के अवयो कौन, D, E, B का है, F, G है, तो F, G इसमें कहा है, है ही नहीं, तो उसको तो कोई मतलब है नहीं, उसको देखें नहीं नहीं, लेकिन D और E है B में, तो D हटाओ वहां से, तो D, E हट गया, तो बचा क्या, A A-B में के आजाएगा, A, B, C आजाएगा, यह होता है, अंतर इस तरह से, थोड़ा सा अलग लग रहा होगा, यह हो सकता है, पहली बार में ना समझ में आए, दोबारा फिर से देखो, और दोबारा एक बार फिर से बता दे रहें, ताकि अगर पहली बार में कुछ कमी रही गई हो, तो अग्की बार में वो पूरी हो जाए, A-B, अगर हमको निकालना है, तो यह चीज पहले याद रखनी है, कि A के ही अवयो आएंगे उसमे, A-B में, तो A के ही अवयो आने हैं, और B के एक को नहीं आएंगे, B का कुछ नहीं आएंगा, B-B है ना, मतलब B तो पूर अचे का वही लिख देना है, ठीक है, इसका मतलब, B पूरा का पूरा हट जाएगा, तो B में, D, E था तो पूरा हट गया, है ना, पूरा का पूरा बी खतम, बचा गया, A, B, C बचा, तो वही A-B का element हो जाएगा, तो तीन आउपरेशन हमने यहाँ पर पढ़े, क्या-क्या पहला तो union पढ़ा, दूसरा intersection पढ़ा, और तीसरा पढ़ा, समुच्यों का अंतर, अंतर का एकाद दो और example देख लेते हैं, है ना, अच्छा, इसके लिए ज़र हम A-B अगर देखें, तो क्या होगा, यह BNRX से इधर थोड़ा सा आगे बढ़ गया, ठीक अभी BNRX आगे देख लेते हैं, अना, बताने में अतना हो जाता है, तो, इसके लिए, ठीक है, हम इसके लिए अंतर देखते हैं, समुच्यों का, तो क्या होगा, A-B, बराबर क्या आएगा, A के ही अवियावाएंगे, जो B के नहीं है, तो 1, 2, 3, और इसमें कुछ common है नहीं, तो यह क्या इसमें कोई दिक्कत नहीं है, यह चीज लेकिन उस टाइम याद होने चाहिए, A-B में वही अलिमेंट आएंगे, जो A के हों, लेकिन B के नहीं हों, तो B के नहीं हों, तो पहले B वाला जितना भी A में है उसको खतम कर देंगे, तो D था, उसको खतम किया, E था, उसको खतम क किया, बचा A, B, C, यही A-B का element हो जाएगा, यही logic सारे question में लगानी है, जहां पर भी A-B पूछेगा, और question फिर लग जाने है हमारे, तो अब इसके बाद हम Venn diagram पे चल रहे थे, तो अब उसी को देखते हैं, तो इन तीनों का ही Venn diagram भी बनता है, ठीक है, example को जड़ा पहल किस तरह से है, जो इसके बाद वाले example था, A equal to, वो क्या था, A, B, C, D, E, और B equal to था, D, E, F, G, इतना था, ठीक है, हमको देखना है union का, तो पहले हम एक universal set बनाएंगे, इसके अंदर A होगा, और B होगा, तो हम पहले यहां पर देखते, A में क्या है, एक, दो, तीन है, एक, दो, तीन हमने लिख दिया, और इसमें, चार, पांच, कुछ common नहीं था, तो कुछ भी नहीं, टैच नहीं, ऐसा बिल्कुल बस इस तरह से बन जाएगा, यह इसके बनाना होता, तो इसके लिए क्या बनता, A में आ रहा है, A, B, C, D, E, A, B, C, D, E, अब D, E जो है, वो तो B में भी है, तो वो B में भी आना चाहिए, और क्या, F, G, अब जो D, E आया, वो B में भी है, और A में भी है, A वाला बोला यहां से लेके यहां तक है, तो वो A में है, और, अच्छा, अब यहां पे हमारे पास, A, इंटर A, यूनियन B में आया क्या था, अभी इसके पहले जोने पड़ा, वो आया था, A, B, C, D, E, F, और G आया था, इतना आया था, इसका मतलब, यह जो पूरा रीजन है, ना, दोनों गोला मिला करके, यह दोनों गोला किसका, क्या रिप्रिंट कर रहा है, A, यूनियन B को रिप्रिंट कर रहा है, तो अगर हमको A, यूनियन B को दिखाना है, तो वो इस तरह से दिखेगा, यह जो पूरा रीजन है, यह है, A, यूनियन B का है, पूरा दोनों गोला मिला करके, यह A, यूनियन B है, और इंटरसेक्शन क्या बताता है, इंटरसेक्श जो common जो elements वो कौन सा region represent कर रहा है यह जो beach वाला दिख रहा है तो यह intersection को represent करता है तो union फूरा मिला करके होता intersection किस तरह से होता है intersection होता है यह वाला region तो यह होगा A intersection B तो यह जो बस beach वाला मतलब जो दोनों में common है वो होता है intersection तो इस तरह से होता यूनियं और इस तरह से होता है इंटरसेक्टन अब बच रहा है difference का तो यह जो difference में अभी हमने पढ़ाता क्या था एक ही element रहते हैं अब कोई element नहीं रहता मतलब भी पूरा का पूरा निकल जाता है तो भी पूरा का पूरा निकलेगा तो बचेगा क्या हमारे पास दो सेट हैं ए और बी गोले से इसेट को दिखाते हैं तो ए माइनस बी अगर हमको चाहिए तो एक के ही वो सारे अल्वेमेंट होंगे该 झो बी तो बिलकुल बी का कोई मतलब नहीं बिलकुल नहीं रहेगा तो बी बिल्कुल नहीं रहेगा मतलब खाली इतना यह वला हिस्सा होगा यह वला यह जो डिजाइन बन रहा है आदा नहीं जो भी बन रहा हो यह हिस्सा यह आएगा अगर बी माइनस चाहिए तो यह हमारा यह बी तो बी माइनस यह वाला हिस्सा कौन सा होगा पॉस्ट करके बनाना और उसके बाद फिर मिलाना थिक अब बी में आ रहा है यह वाला हिस्सा अब इतना तो दिख जाना चाहिए है है तो बी माइनस ए और यह माइनस भी यह रिप्रेजेंटेशन रहा सारे सेट्स का है ना और एक और आता एक टॉपिक और बच रहा है डिमोर्गन्स थेओरम है ना और अच्छा ऑपरेशन के कुछ रूल्स भी होता है ना कुछ प्रॉपर्टी भी होती है वह भी जरा आप हम देख लेते हैं कौन-कौन सा होता है यूनियन की क्या प्रॉपर्टी जो इंटर्सेक्शन की क्या प्रॉपर्टी होती है और यह डिफ्रेंस की क्या प्रॉपर्टी होती है ठीक है तो अगला हम द है ना यूनियन का मतलब मिला दिया जा रहा है तो मिला जाएगा तो क्या होगा है ना क्या होगा कि दो सेट है हमारे पास एक ही है ठीक है एक कोई सेट है इसका हम यूनियन ले रहें किसके साथ में एक साथ में कर्विये एए यूँनियों कितना अजय एक सेट लिए और और फिर से वही सेट ले लिए धोनों मिला जा जायगा थो ऐसा नहीं हर एक अलेमेंट दो दो बार लिखा जाएगाелेमेंट सारे अंगी वार लिखने तो छेले को पूरे क्या जाएगा यह प्रॉपर्टी होती है यह यूनियन कितना आता है एक ही बार लिखा जाएगा ऐसा में यूनियन ने मिला ए और कितना टू यह नहीं होगा यह ही होगा फिर दूसरा ए––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––––– यूनियन और कुछ होगा एक यूनियन यू यू कोने सबका पापा है सबका पापा मतलब यूनिवर्शल सेट है यू में सब कुछ है और ए में कुछ है थोड़ा तो A के साथ सबको मिला जाएगा तो सब आ जाएगे तो यह आ जाएगा यू ठीक है फिर फूर्थ प्रोपरटी क्या है कि A के साथ यूनियन लिया गया है बी का और फिर उसके बाद इसका यूनियन लिया गया है सी के साथ यह बराबर होता है एं की यूनियन भीं में यूनियन सी के यह भी प्रोपरटी इसको बोलते हैं एसेटिव प्रोपरटी यह साहचरी प्रकुड़म बोल दें तो एसो तो देखने में ये बात बख्वास ही लगती है कि यह क्या मतलब है इसका मतलब यह कि यूणिएन भी छिका बी ए और बी घो पहले हमको उनको एक साथ लिखना है उनके सारे अवियमों को और उसके बाद शीख को न के साथ लिख देना चाहिए हैं अच्छा यह फिर या फिर और सी के सारे उसके साथ अगर एको मिलाएंगे तो बनेगा तो भी जो आएगा वो सेम आएगा कहने का मतलब यह है कि दूद चीनी और चाय पत्ती मिलाओगे तो भी चाय बनेगा चाय पत्ती चीनी दूद मिलाओगे तब भी चाय बनेगा ठीक है तो मैं मतलब वही है और क्य प्रफिफ्ट वाला कोई और बच रहा है आप यूनियल एक साथ हां यह तो यह तो पापा ने बुलकि दादा जी हैं पूरा-पूरा खंदान इसके अंदर है पापा की जब हम बात करेंगे तो यह सबसेट हमने पड़ा है सबसेट है ना एक होता है सबसेट एक होता है अगर उप समुच्चे क्या होता है तो अगर उप समुच्चे तो हमने पड़ा है कि कोई एक सेट होगा कोई एक समुच्चे होगा उसमें से कुछ अबया होने निकाले और एक नया समुच्चे बनाया तो उसको बोलते हैं उप समुच्चे है है ना एक हमारे पास समुच्छ है यह बराबर जो भी है अ है तो एक एक सेट है हमारे पास इसमें से इसी में से कुछ अभ्योर लेकर हम को एक नया समुच्छ बना रहरा तो या तो लर ले ले यह तो कुछ लें तो कुछ में क्या जाएगा बि-स है या सकता है और भी लेसकत करने वह थो हमारी मर्धी को उपर है तो B C D कoiselle गे लशनिये सीdd कि जो है वो A का उप समुच्च है, मतलब लड़का है, B, C, D, आया तो उसी में से, तो बेटा जी है, और ये कौन है, ये पिता जी है, A, है ना, A को बोला जाएगा अधी समुच्च है, और B को बोला जाएगा उप समुच्च है, तो उप समुच्च है, और अधी समुच्च है, एक यहाँ पे ला और जो हमको पढ़ना है, यूनियन का, कि अगर, A, कि अधी, ये जो है, अब उप समुच्च को दिखाते कैसे हैं, इस तरह से दिखाते हैं, B, जो है, वो उप समुच्च है, किसका, A का, अब यहाँ पे उप समुच्च्च दिखाने में थोड़ी सी गलती हो जाती है, अब यहां को दिखाए जाएगा मतलब यह हम एक को दिखाएंगे इस तरह से दिखाए जाएगा अब यह के लिए मिलेंगे हमको तो यह एक एक इस वीडियो की एक एक बात पता होनी चाहिए मतलब अगर कहीं पर डॉट लग गया है तो उसका भी कहीं ने कहीं कुछ इससे आप से और उपसमुच्चे जब हमको दिखाना होता है तो अब हमारे पास यह जो है वह क्या है या बी को ही हम ले लेते हैं बी उपसमुच्च है A का इसके इसाप से चल रहे हैं या यह भी हो सकता है कि हमारे पास जो दिया गया समुच्च है वो B था और उसमें से A बनाया गया है यह भी हो सकता है तो A उपसमुच्च है B का यही बात उल्टी भी हो सकती है यह हो सकता है बी होता और हम उसमें से A को नहीं होती है तब तो यह हो जाता हुए इतना मतलब होता इसका comprend a subset है बी का यह उस तरह से होता मतलब यू को थोड़ा सा इसे बना कि उसके वाद धक्का दे दिया जाता है तो जब लुड़के गा तो अईसा बनेगा तो ए सबसेट है बी का तो तो ए यूनियन भी अगर ए और बी को मिलाए जाएगा तो क्या बनके आएगा मतलब जो ए निकल के आया वो बी में से आया है ए बी में से ही जब आया है तो यह पूरा मिला कि क्या बन जाएगा बी ही बनेगा एक्जामपल हम यहां पर देख सकते हैं ए और बी का ए अब हमको तो पता है कि ए जो है वो सबसेट है बी का तो ए यूनियन भी क्या आएगा ए और बी के सारे अव्यों मिला दिये जाएं तो बी तो खुद अपने आप में कंपलीट है ए जो आया वो बी में सी आये तो बी सीडी आएगा दो बार थोड़ी लिखा जाएगा तो ए यूनियन भी क्या हो जाएगा पूरा को पूरा बी आ जाएगा तो यही चीज यहां पर लिखे गए तो यह प्रापर्टी होती है किसकी यूनियन की है ना अब इसके बाद इसी तरह से प्रापर्टी हमको मिलेंगी इंटर सेक्षन की को भैनेश्ट कि और कुछ प्रापर्टी इसी तरह से मिलेंगी कि अंतर के है ना तो कि समुच्चेयों के जो अंतर होता है उसका कि अच्छा वेंट डाइग्राम से अगर रिप्रेजेंटेशन हम देखेंगे यूनियन का तो वह देख चुके है कि यह वाला जो दोनों में कि मतलब दोनों बोले का जो हिस्सा होता है यूनियन को ऐसे दिखाया जाता है ठीक है तो कि अधिक्राइब देखना तो यहां पर आजाएगा इंटर्सेक्शन कि सारे इतने भी यूनियन सभी हो जाएंगे इंटर्सेक्शन हें कि अधर्सेक्शन एंटर्सेक्शन मतलब ए और ए में जो कामन है तो ए और ए तो एकीचीज है तो सारे और कामन में फुट्रेशन परज़ेशन तो यह बात तो बिल्कुल union और intersection के लिए एक जैसी लागों होते हैं लेकिन दूसरी जो बात लिखे ए और कुछ नहीं में क्या common होगा तो ए है और कुछ नहीं क्या है कुछ नहीं common होगा तो यह भी क्या जाएगा कुछ नहीं आएगा मतलब पाई आएगा फिर ए और यू में जो common है तो यू में तो सब कुछ है और ए में बस कुछ ही अवया है तो जो कुछ है वो यू में भी होंगी तो दोनों में common जो आएगा वो क्या आएगा वो पूरा पूरा ए आ जाएगा अब यहां पर यह चीज से बिल्कुल वैसे ही होल्ड होती है जैसी यूनियन के लिए लागव होती थी यह बात तो सही है यहां पर क्या होगा कि जो कि ए सबसेट है बी का है ए उफसमुच्च्च है बीगए मतलब रहे ते और सको हमने निकालके कुछ हवें निकाले है औं कि में वो पड़े तो अगर उन दोनों में common लिया जा रहा है तो यह जो ए आया है वो तो बी से ही आया है और बी में तो सारे आवया पहले सी है तो यह जो आएगा वह ए आजाएगा यह उभैनिस्ट के गुण होते हैं थोड़ा सा अंतर रहता है और वो इतना है इधर अब समुच्यों के अंतर का गुण क्या होता है तो अगर ए मेंसे ए को घटा दिया जाएगा तो बचेगा क्या पाई बचेगा कुछ भी नहीं बचेगा ए मेंसे घटा रहे हैं यह पहला हो गया फिर सेकेंड है ए मेंसे हम क्या घटा रहे हैं फाई को घटा रहे हैं मतलब ए मेंसे कुछ भी नहीं घटा आया तो बचेगा क्या पूरा को पूरा ए बच जाएगा और फिर तीसरा है A में से हम घटा रहे हैं U को तो A में से U को अगर घटाएंगे तो ये भी फाई ही आएगा क्योंकि A माइनस B है ना A में से कोई भी समुझे जब घटा है तो वो जो आएगा वो क्या आएगा A का ही अब ये वो आएगा और पूरा को पूरा U जो है पूरा को पूरा A वो तो U में है तो ये भी फाई आएगा उसी तरह से अगर सबसेट के लिए इतनी प्रापर्टी बनेगे क्योंकि इन सबको कोई मतलब नहीं होगा यहां पर माइनस में है ना जैसे अगर हम ये देखते हैं किसके Sabbath है यह सबसेट है किसका दीका तो A माइनस B कितना अएगा कि इस फी इस या दोनों बाते सेम हो जाते हैं यह वाली और यह वाली दोनों बाते एक ही हैं तो यह दोन। लिखने के मतलब नहीं तो इतनी चीज याद रखना है यहां पर जो पार्श है वह लग बाहाई शी चीज और बचाऊं Democrat tiden data अ मुटी लेख लेटें इसके बाद इसके बाद उसको हम करते हैं तो वह दिमार्गन थेश्म भी देख लेते हैं क्या होता है कि अंच कि अधिमार्गन पर में है लाइं पर में नहीं है कि अब तो तो उच और होगा अलग है ना डिमार्गन की जो लॉज है ना डिमार्गन की नियम तो वह क्या होता है दिमार्गन नियम क्या है तो यह क्या कहते हैं पहला तो यह कि ए यूनियन भी अब ए यूनियन भी तो हमको बता है कि चाह होता है ए और बी को एक साथ मिला दिया जाए उसका जो कॉंप्लीमेंट होगा ना उसका जो पूरत समुच्च्च होगा वह एड़ intersection B-dash के बराबर होता है और intersection B का जो compliment होगा वो ए-dash union B-dash के बराबर होता है यही है डिमार्गन का नियम इसको वेंट डाइग्राम से गरम देखेंगे तो थोड़ा सा आसान हो जाएगा वो समझ में भी आएगा असे को नहीं पर दिखाभी मिल जाता है चाहिए इस तरह है रहे या फिर कहीं पर इस तरह मिलेगा विद्ध का फुरा औपर बार लगा रहेगा और तो इक्वल का होता है एबार इंटर्सेक्शन भी बार और बार का मतलब होता है कॉम्प्लिमेंट पूरक समुझ्च है तो ऐसा भी लिखा मिलेगा और एंटर्सेक्शन भी का जो बार होगा वो होगा ए बार यूनियन हो जाएगा इस तरह से भी लिखा मिल जाता है तो चाहे इस तरह लिखा रहे हैं या फिर इस तरह लिखा रहे हैं यूनियन हो जाता है इंटर्सेक्शन और इंटर्सेक्शन हो जाता है यूनियन डिमार्गन नियम में वें डाग्राम से गर हम और यहां पर भी यह दोनों एकी चीज़ लिए तो यहां पर हमारे पास यूनिवर्सल सेट होगा यह यह पहले वाले के लिए हम देखते हैं और यहां पर हम सेकंड वाले के लिए देखते हैं ओभी तो फस्ट हमारा एंई यूनियन भी जो आएगा वह तो यह गोले के अंदर वाला ही उसका डैस चाहिए हमको उसका पूरक समुच्छे मतलब उसको चोड़के बाकि पूरब का पूरा गोलिंग के अंदर भाला भाग छोड़ दिए जाये तो पूरा बचे है कि यह इतना हो जायेगा हम हिए नो गोला पूर छोड़ के हम यह ऑग यह है एंग का डैस है ना इन्हें एजुन соверш मतलब एंग डिकल ईसको और क्या ग refr सकते हैं कि एका कॉंपले में पूरा यह वाला हिस्सा होगा और दोनमें जो कॉमन है न ए तो यह होगा गोले के अंदर वाला डैस मतलब पूरा इस एको छोड़कर जितना बचा है पूरा और B को छोड़ के जितना बजा पूरा तो यह पूरा आ जाएगा तो यह पहले वाले का इस तरह से होगा तो यह जो डॉटेड जो सैडेड रीजन है वह यहां पर जब बात करेंगे तो क्या है यह दूसरा वाला तो दूसरा वाला है A intersection B, A intersection B है कौन सा? A intersection B है यह वाला हिस्सा A intersection B का dash है यह हमको, तो A intersection B अगर इतना है तो A intersection B का जो dash मिलेगा वो पूरा का पूरा रीजन हो जाएगा बस वही यही बीच वाला हिस्सा छोड़के यह सभी पूरा यह भी include करके पूरा का पूरा rectangle बस यही इतना हिस्सा छोटेगा और इसको हम और क्या लेख सकते हैं इसी को लेख सकते हैं A dash मतलब A के बाहर वाला पूरा और union B dash मतलब B dash के बाहर वाला पूरा मिला के तो यह फस्ट वाला है और यह सेकेंड वाला यह वेंड डाइग्राम से रिप्रेंटेशन है और यह डिमॉर्गंस पर साथ कोई question नहीं है exercise में तो यही डिमॉर्गंस का लौ है ठीक है यहां पे थेवरी पाट पूरा का पूरा complete होता है अब next video में हम अपनी एक first exercise पूरी पूरी complete करेंगे thank you very much यहां तक बने रहने के लिए और अगर यहां पे आपको यहां तक कोई की दिक्कत होती है तो आप फिर से उसको वीडियो में दुबारा से देखिए अगर फिर भी नहीं clear होता है तो आप contact कर सकते है नंबर अपके स्क्रीन पर दिया गया है ठीक है और वीडियो को लाइक कीजिए प्रेंट्स के साथ शेयर करिए thank you